Hello friend, welcome back. स्वागत है आप सबका Teaching with Vivek YouTube channel पर। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं CTET 2024 मैथ सब्जेक्ट को। इसमें आज का जो टॉपिक है वह है मापन। मापन से सीटेट में एक या दो प्रश्न निश्चित रूप से आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो आज हम लोग मापन से रिलेटेड जितने भी प्रश्न बनने वाले होंगे उन सभी प्रश्नों को आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मापन में, हम बात करेंगे एक घंटा। एक घंटा बराबर क्या होता है? तो आप कहोगे एक घंटे में साठ मिनट होते हैं। कितने मिनट होते हैं मेरे दोस्त? तो एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, सबको पता होगा। बट एक घंटा में यदि हम बात करें कितने सेकंड होते हैं तो आपका आंसर आएगा छत्तीस सौ सेकंड होते हैं। एक घंटा में छत्तीस सौ सेकंड होते हैं। क्यों? क्योंकि एक मिनट में, एक मिनट में कितने साठ सेकंड होते हैं। एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं। एक घंटा में साठ मिनट होते हैं। एक घंटा में छत्तीस सौ सेकंड होंगे, क्योंकि साठ को हम साठ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा, छत्तीस सौ सेकंड आ जाता है। क्लियर है? एक दिन में कितने घंटे होंगे? तो बारह नहीं लगाइएगा, कितने घंटे होंगे? चौबीस घंटे होते हैं। एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं। इस बात को आपको नोट कर लेना है। आगे चलेंगे, आगे देख लेते हैं। आगे कह रहा है, देखो आपने घड़ी देखा होगा, उसमें एएम और पीएम दो चीज़ें आपने नोट किया होगा। घड़ी में अक्सर आपने क्या एएम और पीएम, कभी होगा कि इतने एएम दिखा रहा होगा और कितने पीएम दिखा रहा होगा। तो एएम का जब फुल फॉर्म पूछ लेता, पूछता नहीं है, तो एएम का फुल फॉर्म क्या होता है, एंटी मेरिडियन, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, पूर्वाह्न का बोलते हैं। क्या बोलेंगे? पूर्वाह्न का समय होता है। और पूर्वाह्न का समय क्या होता है, यह रात्रि बारह बजे से शुरू होकर के सुबह बारह बजे तक रहता है। मान लिया हम सुबह की बात करते हैं, सुबह कितना बजा है, ग्यारह बज के बीस मिनट हुआ है, तो आप क्या लगाओगे, तो आप कहोगे एएम। क्या होगा, एएम का समय दिखा रहा होगा ग्यारह बज के। यदि हम बात करेंगे ग्यारह बजकर उनसठ मिनट, उनसठ मिनट पर, तब भी आपको क्या लगाना होगा, एएम लगाना होगा। क्या लगाओगे, एएम। लेकिन जैसे ही दिन का बारह बजेगा, दिन का बारह बजेगा तो वहाँ पर तुरंत क्या कन्वर्ट हो जाएगा, पीएम कन्वर्ट हो जाएगा। और पीएम का फुल फॉर्म क्या होता है मेरे दोस्त, पोस्ट मेरिडियन होता है। क्या होता है, पोस्ट मेरिडियन होता है, जिसको हम लोग हिंदी में अपराह्न बोलते हैं। और यह समय होता है दोपहर बारह बजे से रात्रि बारह बजे के समय को हम लोग क्या कहते हैं, अपराह्न बोलते हैं, यानी पोस्ट मेरिडियन बोला जाता है। ये बात क्लियर है, ये बात क्लियर है। आपने एक चीज़ और नोटिस किया होगा कि देखो जब ये आप कहीं स्टेशन पर जाओगे तो वहाँ पर जो टाइम होता है वो चौबीस घंटे का दे रखा होगा। कितने घंटे का दे रखा होता है, चौबीस घंटे का मेरे दोस्त दे रखा होगा। वहाँ पर एएम और पीएम ये चीज़ें दो आपको देखने को नहीं मिलती। उस टाइम को हम लोग कैसे कंसीडर करते हैं, तो देखो उसको लिए भी हम यहाँ पर समझ लेंगे।
उस टाइम को हम कैसे कंसीडर करेंगे? देखो दोपहर का बारह बजा है, दोपहर के बारह के बाद में आप आगे हम लोग जो घड़ी आएगी, जो बारह घंटे वाली घड़ी होगी वह पुनः एक से स्टार्ट हो जाती है। लेकिन जो रेलवे की जो घड़ी होगी उसके बाद कितना आ जाएगा, तेरह, उसके बाद में चौदह, उसके बाद में पंद्रह, उसके बाद में सोलह, ऐसे कहाँ तक चला जाएगा, चौबीस तक चला जाता है। उसके बाद फिर एक से शुरू हो जाएगा। तो जब हम बात करेंगे घड़ी में आपको दिख रहा होगा दो बजे, कितना दो बजे, तो इसका मतलब कितना बजा है, बारह, बारह के बाद एक, एक के बाद दो, यानी दो बजा है, यानी कितना है ये चौदह, चौदह बोलो या दो बोलो, दोनों बात बराबर होंगे। पंद्रह बजा है तो एक दो तीन, यानी कितना बजा होगा, तीन बजा होगा। सोलह बजा है तो कितना बजा होगा, चार बजा होगा। ये भी बात क्लियर हो गई। चलो आगे देख लेते हैं एक चीज़ और, एक चीज़ और होगी यहाँ पर मिनट, इन जो घड़ी सवाल जो आते हैं यहाँ पर मिनट और घंटे के बीच का कोण भी पूछ लिया जाता है। उसके लिए एक फार्मूला होता है, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि फार्मूला आपको ना बताएं। चलो जो पहला प्रश्न देखो क्या कह रहा है। पहला प्रश्न है कि चार बजकर चालीस मिनट घंटे व मिनट के बीच का कोण कितना होगा। जब कभी भी आपको कोण निकालने के लिए पूछा जाए कि इतने इतने बीच में कितने अंश का कोण बनेगा, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो ये चार बज के चालीस मिनट यहाँ पर लिख ले चार बज के चालीस मिनट, ये क्लियर है। जो ये वाला अंक होता है इसको हमेशा पाँच से गुणा करेंगे। इस वाले जो यहाँ पर लिखा होगा इसको हमेशा पाँच से गुणा कर लो। तो भैया चार को पाँच से गुणा करो कितना आ जाएगा आप बताओ। जब पाँच से गुणा करें तो कितना आ जाएगा, तो आप कहोगे बीस आ जाएगा। कितना आ गया, बीस आ गया। जो आपको यहाँ पर आया है इसको, इसमें से इसको हम माइनस कर देंगे। जो आपने ये किया है इसमें से जो इधर मिनट दे रखे हैं इसको माइनस करेंगे। तो बीस में से यदि हम चालीस माइनस करें, क्या बीस में से यदि हम चालीस माइनस करें तो हमको कितना मिलेगा, माइनस का बीस मिलेगा। कितना मिलेगा, माइनस का बीस मिल जाएगा। ये माइनस तुमको सिर्फ इतना दिखाता है। यह माइनस का काम क्या है, इस माइनस का काम सिर्फ अभी हम आगे चलने क्या होगा वो बताते हैं। जो ये बीस आया, ठीक है, जो बीस आया इसको हम पुनः क्या करते हैं, छः से गुणा करेंगे। क्या करते हैं, छः से गुणा करेंगे। तो जब बीस को छः से गुणा किए तो छः दूनी बारह, एक सौ बीस आ गया। कितना आ गया मेरे दोस्त, एक सौ बीस आ गया। जब हम छः से इसको गुणा किए तो एक सौ बीस आ गया। अब इस जो ये आता है ये फाइनल हमारा आंसर होगा। इसमें मिनट का आधा जोड़ेंगे या घटाएंगे, मिनट कितना है, मिनट कितना है चालीस, तो मिनट का आधा या तो हम जोड़ना पड़ेगा या घटाना पड़ेगा, वो डिपेंड करेगा इस वाले पे। यदि यहाँ पर माइनस आया था तो हम आधा घटाएंगे, यदि यहाँ पर प्लस की वैल्यू आएगी तो आधा जोड़ेंगे। तो यहाँ पर माइनस की वैल्यू आई थी इसलिए इसका आधा हम क्या करेंगे, घटा देंगे। तो चालीस का आधा कितना होगा, बीस, तो इसमें से हम बीस क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। बीस क्या माइनस करेंगे तो कितना बच जाएगा, एक सौ बीस में से बीस माइनस करोगे तो हंड्रेड। यही हमारा आंसर हो जाएगा, यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। एक बार हम फिर से समझ लेते हैं, एक बार फिर से समझ लेते हैं। आंसर तो हमारा कितना हो गया बाबू, सी ऑप्शन करेक्ट हो गया।
इसको एक बार हम फिर से समझते हैं। देखो चार बज के चालीस मिनट दे रखा है, क्या करते हैं, चार बज के चालीस मिनट जो इधर घंटे वाला होगा, चार बजे, तीन बजे, पाँच बजे, जो भी यहाँ लिखा रहेगा, इसको हम पाँच से गुणा करते हैं। पहला कंसेप्ट पाँच से गुणा, जो आया, जो आएगा पाँच से गुणा करके बीस आया, जो आएगा उसको इसमें से माइनस कर देते हैं। तो बीस में से चालीस माइनस करेंगे, बीस में से चालीस माइनस करते हैं तो कितना बचेगा, बीस बचेगा। काहे बचेगा, माइनस या प्लस ये माने नहीं रखता, बचेगा कितना, बीस बचेगा। जो बचेगा उसको छः से गुणा, प्रत्येक बार छः से गुणा करेंगे, छः से गुणा करेंगे तो छः दूनी बारह, एक सौ बीस आ गया। कितना आ जाएगा, छः से गुणा करोगे तो एक सौ बीस आ गया। कितना आ गया, एक सौ बीस आ गया। अब जो आया है इसमें से मिनट का आधा हम घटा देते हैं, मिनट का आधा घटाएंगे कब, जब यहाँ माइनस आया होगा, या मिनट का आधा जोड़ देंगे कब, जब यहाँ प्लस आया होगा। तो यहाँ पर मिनट का माइनस आया था इसलिए मिनट का आधा हम घटा दिए, मिनट चालीस था इसमें से माइनस कर दिए बीस, तो हमारा हंड्रेड कितना बचे। क्लियर है। चलो अगले प्रश्न भी और देख लेते हैं। एक अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर दूसरा देखो क्या कह रहा है कि सात बजकर दस मिनट में घंटे व मिनट के बीच कितने अंश का कोण बनेगा। फिर वही सेम कंडीशन, सात बजकर दस मिनट है। अब देखो सात बज के दस मिनट, तो इधर वाली को हम क्या करते हैं, पाँच से गुणा करते हैं। तो सात को जब पाँच से गुणा करोगे, पाँच से गुणा करोगे कितना हो जाएगा, पैंतीस। यही किए थे, सात से गुणा किया पैंतीस, जो यहाँ आता है इसमें से इसको माइनस कर देते हैं, तो पैंतीस में से दस को माइनस करेंगे, पैंतीस में से दस को माइनस करेंगे कितना बच जाएगा, पच्चीस बचता है। यही किए थे, जो बचा था उसको हम छः से गुणा करेंगे, तो इसको भैया हम छः से गुणा कर देंगे, तो पच्चीस को छः से गुणा करोगे पच्चीस छक्का डेढ़ सौ हो जाएगा। बस इतना, यह हमारा आंसर हो गया। अब हम उसमें मिनट का आधा जोड़ते थे या घटाते थे, मिनट कितना है, दस है, तो इसमें का आधा जोड़ें कि घटाएं, तो यहाँ पर देखो जो वैल्यू आई थी वो वैल्यू काहे की आई थी, जब यहाँ घटाए थे, घटाए थे तो वैल्यू प्लस की आई थी पच्चीस, तो हम क्या करेंगे, जोड़ेंगे, माइनस की आई होती तो घटाते, तो यहाँ पर प्लस की आई थी तो इसलिए हम मिनट का आधा जोड़ देंगे, यानी दस का आधा पाँच होगा तो इसमें हम पाँच जोड़ देंगे, तो कितना हो जाएगा पचपन। कितना हो गया मेरे दोस्त, पचपन। यानी सात बज के दस मिनट में घंटे और मिनट के बीच के कोण जो बनेगा वो कितने का बनेगा, तो आप कहोगे एक सौ पचपन का बनेगा, यानी ऑप्शन ए हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये विदाउट फार्मूला है, कोई भी फार्मूला नहीं है। प्रश्न नंबर तीसरे की सिंपल है, दो बजे घड़ी की दोनों सुइयों के बीच कोण बनेगा, मात्र दो बजे हैं, इसमें कोई भी मिनट नहीं दे रखा है, कंसेप्ट हम वही लगा लेंगे। दो बजा है, इसको हम किससे गुणा कर देते हैं भैया, पाँच से गुणा कर दो, दो बज के जीरो जीरो मिनट हो रहा होगा, तो इसको हम पाँच से गुणा करोगे तो कितना हो जाएगा, ये दस हो जाएगा। कितना हो गया, दस हो गया। अब क्या करते थे, इसको इसमें घटाते थे, जब घटाओगे यहाँ जीरो तो दस ही तो आएगा, यानी दस में से जीरो को घटाओगे तो कितना बच जाएगा, दस ही बच जाएगा। अब जो बचता था उसको हम छः से गुणा कर देते थे, छः से गुणा करोगे कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा। अब साठ में क्या करते थे, मिनट का आधा जोड़े या घटाए तो यहाँ पर जीरो कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, तो आंसर हमारा कितना बच गया, साठ ही बच गया, यानी कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन सी हमारा क्या हो गया, करेक्ट हो गया।
क्लियर है? देखो आपको नहीं समझ में आ रहा है तो वीडियो को एक बार नहीं, दो बार, तीन बार, चार बार आप बार बार इसको देखते रहिएगा, निश्चित रूप से आपको समझ में आ जाएगा। क्लियर है? इससे अच्छी ट्रिक आप यूट्यूब पर तो नहीं पाने वाले हो, इस बात का वादा है। आगे चले, चलो प्रश्न नंबर चार कह रहा है सुनीता अपने दोस्तों के साथ तब खेलने जाती है जब घड़ी की दोनों सुइयां छः पर होंगी। अब घड़ी की दोनों सुइयां किस पे हैं? छः पे। घड़ी बना ले, चलो भैया एक छोटी सी घड़ी बना लेते हैं। यहाँ पे ये हो गया, ये बारह, ये तीन, ये छः, ये नौ, यहाँ दस, ग्यारह, एक, दो, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ये घड़ी बन गई। और घड़ी की दोनों सुइयां किस पे हैं? छः पे हैं। घड़ी की दोनों सुइयां किस पे हैं? छः पे हैं। आपको पता है जब घड़ी की दोनों सुइयां छः पर होंगी तो समय क्या रहेगा? छः बज के तीस मिनट, छः बजकर तीस मिनट आ रहा होगा। क्लियर? ये बात तो सबको, घड़ी देखना तो सबको, I hope जो सीटेट का पेपर देखने देने जा रहे हैं उनको घड़ी देखना तो सबको आ रहा होगा, मुझे भरोसा है। तो भैया जो छः पर, दोनों छः पर हैं तो ये समय कितना हो रहा है? छः बज के तीस मिनट। अब देखो वो कह रहा है समय को चौबीस घंटे वाली सुई में, आपको छः बजकर तीस मिनट दिए नहीं होगा, वो कह रहा है चौबीस घंटे वाली सुई में कितना समय होगा। अब देखो जो बच्चे यहाँ पर स्मार्ट होंगे वो क्या करेंगे, जब छः बजकर तीस मिनट है तो ये वाला पैंतालीस, बीस, चालीस मिनट, ये तो ऐसे कट गया, ऑप्शन तो हमारा ऐसे करेक्ट हो गया, छः बजकर तीस, अठारह बजकर तीस मिनट, ये तो ऐसे आ गया, मिनट के सिंपल सा मिनट में दे रखा होगा, है ना। लेकिन इसको हम कैसे करेंगे, देखो छः बजकर तीस मिनट है, बारह, बारह के बाद में तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, देखो बारह के बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये तो बजा था छः, तो यहाँ पर छः बज के कितना समय हो गया? अठारह, अठारह बज के तीस मिनट, यानी ऑप्शन हमारा कौन सा करेक्ट हो जाता? ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाता। क्लियर है? तो कैसा लगा आज का सेशन कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। Thank you, धन्यवाद।